हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं हूं अनिल चौहान, आप है मेरे चैनल Anil Sirmour पर। तो आज फाइनली जो जिसके लिए जोसा फ़र्स्ट सेमेस्टर और फ़र्स्ट ईयर के स्टूडेंट, इसके साथ ही और भी आ, जो स्टूडेंट थे जो पूछ रहे थे कि कब से हमारी हमें कब इंस्टीट्यूट में बुलाया जाएगा, कब से हमारी क्लासेस होगी, आ, तो उसके रिगार्डिंग NIT Hamirpur ने Notice जो है वेबसाइट पर डाल दिया है। कैसे कैसे बुलाया जाएगा इसके बारे में मैं आपको डिटेल से बताता हूँ। जो फ़र्स्ट ईयर के स्टूडेंट है और फ़र्स्ट सेमेस्टर में जिन्होंने यहाँ पे NIT Hamirpur में आना है उनके लिए जो जोसा के तहत जिनका अभी एडमिशन चला हुआ है, जिनको फ़िज़िकल मैंने पहले भी पहले मेरी पहली वीडियो में मैंने उनके लिए शेड्यूल वैसे डाल दिया था कि कैसे कैसे होगा, लेकिन अब क्योंकि ये इंस्टीट्यूट का जो साइन कॉपी आ चुकी है तो आपके पास अब सारी चीज़ें हैं कि कैसे कब आपको बुलाया जाएगा, कौन सा हॉस्टल आपको मिलेगा, सारा डिटेल में मैं आपको यहाँ से बता दूंगा। तो आपको पता लग ही चुका है कि ऑनलाइन रिपोर्टिंग जो आपकी इंस्टीट्यूट में रहेगी, ऑनलाइन रिपोर्टिंग वो आपकी सात से तेरह दिसंबर, सात दिसंबर से तेरह दिसंबर तक होगी आपका जो ऑनलाइन रिपोर्टिंग होगा इंस्टीट्यूट में। जिस किसी की भी फीस बैलेंस फीस डिपॉजिट करने का है, मतलब रजिस्ट्रेशन जो आपका रजिस्ट्रेशन को ही बोलते हैं कि रजिस्ट्रेशन के दिन आपको अपना जो भी आपका टोटल बैलेंस या फीस जमा करने को वो आपको जमा करनी पड़ेगी। तो कब इसको जमा करना पड़ेगा उसके लिए भी मैं आपको बता देता हूँ। सात से तेरह दिसंबर के बीच में ही आपको अपना रजिस्ट्रेशन करना है, आपको जो भी आपका बैलेंस फीस बचा हुआ है उसको जमा करना है। तेरह दिसंबर को आपका लास्ट रजिस्ट्रेशन डेट है। अगर कोई तेरह दिसंबर को रजिस्ट्रेशन नहीं कर पा रहा, कर, कर पाएगा तो उसका रजिस्ट्रेशन भी कैंसिल हो सकता है। इसके बाद चौदह जो आपका तारीख रहेगा, चौदह तारीख से आपकी ऑनलाइन क्लासेस शुरू हो जाएगी। जोसा के जो फ़र्स्ट सेमेस्टर के स्टूडेंट है उनकी क्लासेस जो है चौदह दिसंबर से शुरू हो जाएगी, तो ये आप नोट कर लीजिए। Physical रिपोर्टिंग आपका इंस्टीट्यूट में रहेगा अगले आ, साल, नेक्स्ट ईयर, एक महीने बाद, डेढ़ महीने बाद। सात तारीख से आपका फिजिकल रिपोर्टिंग रहेगा, जिसका सात तारीख से दस जनवरी 2022 ये आपका फिजिकल, आप जनवरी में ही यहाँ पे आएंगे। मैंने आपको पहले भी बताया था कि जनवरी या फरवरी आपका डेट रहेगा रिपोर्टिंग का, तो क्योंकि अब डाल दिया है तो आपका जो रिपोर्टिंग रहेगा यहाँ पे इंस्टीट्यूट में आने का वो रहेगा सात जनवरी से दस जनवरी तक। अकॉर्डिंगली आप अपना बुकिंग, कहीं बहुत दूर से भी लोग हैं तो उस हिसाब से आप अपना बुकिंग या ट्रेन की एयर टिकट जो भी जैसे आपको सुविधा मिल पाती है वो उस हिसाब से यहाँ पे पहुँच जाएं।
इसके बाद इसके बाद इकतीस जो मिड सेमेस्टर एग्ज़ाम होगा वो इकतीस जनवरी से पाँच फरवरी तक होगा और एंड सेमेस्टर प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन आपका 9 से 11 मार्च 2022 को होगा और एंड ऑफ़ क्लासेस आपकी 11 मार्च 2022 को आपकी क्लासेस ख़त्म हो जाएगी इस सेमेस्टर के लिए। तो इसके बाद आपका रहेगा थ्योरी एग्जामिनेशन, उसकी डेट भी इन्होंने डाल दी है तो थ्योरी एग्जामिनेशन आपका हो जाएगा 14 से 28 मार्च तक और ग्रेड सबमिशन 1 अप्रैल को और आपका 11 अप्रैल 2022 को आपका रिजल्ट भी डिक्लेयर हो जाएगा। तो 7 से 10 के बीच में जब आप आएँगे तो ये सेमेस्टर के लिए आपका जो क्लासेस ऑनलाइन ही रहेगा और आपका सेकंड सेमेस्टर के लिए जो क्लासेस है वो ऑनलाइन ऑफलाइन रहेगी, जो कि उनतीस मार्च 2022 से होगी। तो ये आप नोट कर लीजिए, अगले सेमेस्टर में ही आपका ऑफलाइन जो क्लासेस है वो हो पाएगी। उनतीस मार्च से आपका जो नेक्स्ट सेमेस्टर का रजिस्ट्रेशन है वो शुरू होगा, जो कि आपका पाँच अप्रैल 2022 तक रहेगा। तो इस तरह का आपका शेड्यूल है। जोसा के तहत जो आने वाले हैं वो अपना आ, सारी चीज़ें उस हिसाब से कर लें। आपका ऑनलाइन ये सेमेस्टर रहेगा, मैंने आपको पहले भी बताया था और सारी चीज़ें डाली थी। इसके बाद भी आपको कोई किसी तरह का डाउट हो तो आप मेरे चैनल पर कमेंट करें, आपको इस बारे में पूरी डिटेल जानकारी और जो जो, जो भी हेल्प होगी वो करेंगे। कुछ सेकेंड ईयर कुछ सेकेंड ईयर के भी थे जो बार बार पूछ रहे थे कि कब हमें आना होगा। तो सेकेंड ईयर के लिए भी जो फोर्थ सेमेस्टर के हैं तो उनका फिजिकल रिपोर्टिंग रहेगा पाँच से नौ जनवरी 2022। जो थर्ड ईयर के हैं यूजी सिक्स सेमेस्टर के, उनका 30 दिसंबर से सेकेंड जनवरी 2022 तक होगा। फीस डिपॉजिट और रजिस्ट्रेशन उनका रहेगा सेकेंड ईयर के लिए होगा पाँच से दस जनवरी और जो थर्ड ईयर के स्टूडेंट के लिए होगा तीस दिसंबर 2021 से और जनवरी 22 तक। क्लासेस आपकी शुरू होगी 11 जनवरी से। सेकेंड ईयर की यूजी जो फोर्थ ईयर में है आपकी क्लासेस जो है 11 जनवरी से 2022 में शुरू होगी। और थर्ड ईयर के जो स्टूडेंट है सिक्स सेमेस्टर में उनका उनकी क्लासेस शुरू होगी 4 जनवरी 2022 से। तो इसके बाद भी बहुत सारा पूरा डिटेल आपको इसमें डाला हुआ है, आपको वेबसाइट पर जाना चाहिए, वेबसाइट पे सारा Notice आपका मिल डला हुआ है। और जो भी आपकी इसके बाद क्वेरी रहती है किसी भी तरह की, वो आप जो है आ, मेरे चैनल पर कमेंट के माध्यम से लिखो, ताकि मैं उसको आपको रिप्लाई करूँगा जो भी जिस तरह की भी आपकी क्वेरी रहेगी। इसके बाद जो भी आपकी चीज़ें हैं, जो भी आपको मैंने पहले भी ये शेड्यूल बता दिया था कि R T P C R test आपको ज़रूर कराना है।
R T P C R test के साथ आएँ, वैक्सीनेशन के साथ आएँ। आपको हॉस्टल के बारे में बता देंगे कि आपको कौन कौन सा हॉस्टल दिया जाएगा। अभी आप फ़िलहाल 3rd ईयर के जो स्टूडेंट है वो आ, कैलाश बॉयज़ हॉस्टल में आएंगे, क्योंकि वो यहीं से ही गए, घर गए थे, तो यहीं पे ही आपको अभी फ़िलहाल जो रहेगा, हो सकता है बाद में ये चेंज हो जाए, लेकिन अभी आप कैलाश में ही आएंगे। और, और 2nd ईयर के जो स्टूडेंट है वो नीलकंठ हॉस्टल में होंगे। तो इसके बाद भी जो कुछ भी अपडेट होता रहेगा इंस्टीट्यूट में वो मैं आपको बताता रहूँगा। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए, लाइक करिए, ताकि सब लोगों को कोई भी ऐसी जो NIT Hamirpur में कोई भी ऐसा Notice या किसी तरह के भी चीज़ें हैं जो आपको समझ में ना हो और जिसको आपको कुछ पूछना हो, आप मेरे चैनल के माध्यम से पूछिए। मैं आपको सारा जो भी आपकी क्वेरी होगी उसको रिप्लाई करने की कोशिश करूँगा। और बाकी आपका जो भी समय हो शुभ हो और आराम से आइए, जैसा भी है सेफ जर्नी में आइए। कोविड गाइडलाइन है उनका पालन करिए, भीड़ भीड़ वाले जगह से दूर रहिए और सेफ जर्नी करके आप लोगों ने पहुंचना है। और R T P C R मैंने बोला था कि वो आपने ज़रूर करना है। यहाँ पर भी किसी तरह की आपकी क्वेरी रहती है तो आप ज़रूर लिखें ताकि मैं आपको उसका रिप्लाई कर सकूँ। तो thank you very much, मेरे चैनल पे बने रहिए और सब्सक्राइब ज़रूर करिए। Thank you.